इस वक्त पे हम लोग यूपी Hathras के बूलगढ़ी गांव में मौजूद है, जहां एक बहुत ही हॉरिफिक आपको कह सकते हैं, एक बहुत ही दर्दनीय घटना ने अंजाम लिया था करीब पंद्रह दिन पहले। एक लड़की का यहाँ, उस लड़की ने जो बयान दिया है मजिस्ट्रेट को, जो पुलिस को, कि उनका उनका Gang Rape हुआ इस विलेज में और आज उस लड़की ने अपना दम तोड़ दिया दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में। ये एम्बुलेंस मेरे जो पीछे खड़ी है, इसमें लड़की की बॉडी को लाया गया। पिता और भाई थे, जो उनकी माताजी थी उनका सिर्फ एक ही पुलिस से एक ही आ, सिर्फ एक डिमांड थी कि आप एक आखिरी बार हमको अपनी लड़की को घर ले जाने दीजिए, जो लास्ट राइट्स होते हैं वो हमको परफॉर्म करने दीजिए, एक आखिरी बार हमें अपनी बेटी को छूने दीजिए, हमें हाथ लगाने दीजिए। हमारे सामने यूपी पुलिस ऑफिशियल्स और यूपी पुलिस ने पूरी फैमिली को अंदर बंद किया, अपने घर के अंदर बैरिकेड किया, डंडे लेकर सब पुलिस खड़े हो गए। और इस वक्त पे जो हम आपको दिखाने वाले हैं उससे दर्दनीय शायद ही परिवार के लिए कुछ और हो विजुअल। ये बॉडी जल रही है और पुलिस फोर्सफुली इस वक्त पे करीब तीन बज रहा है रात का, और पुलिस फोर्सफुली बिना किसी परिवार के सदस्य की प्रेजेंस के बिना यहाँ पे बॉडी को लेकर आई और बॉडी को जला दिया। फैमिली की परमिशन के बिना, फैमिली प्रेजेंस के बिना लड़की की, Hathras की जो Rape विक्टिम है उनकी बॉडी को यहाँ लाया गया। और आप मेरे पीछे देख सकते हैं, मैं एक बार कैमरा पर्सन वकार को भी कहूंगी कि दिखाएं कि ये जो जल रहा है ये लड़की की बॉडी है। सिर्फ एक ही मांग थी फैमिली की, माता पिता की, कि एक बार चाहे पंद्रह मिनट के लिए सही आप एक बार बॉडी को घर पे आने दें, हमको एक बार उनका आखिरी बार हमारी बेटी की शक्ल देखने दे, आखिरी बार हमारी बेटी को छूने दे। पुलिस ने नहीं उनकी बात मानी और अभी फोर्सफुली बॉडी को लाके आप देख सकते हैं बॉडी पीछे जल रही है। सभी जो इस गांव के जो लोग हैं सभी बहुत गुस्से में हैं और सभी ने सभी को घर के अंदर बंद कर दिया गया। ना लड़की के पिताजी, ना लड़की के भाई, ना लड़की की माताजी, यहाँ कोई भी, कोई भी नहीं थी। पुलिस इस बॉडी को यहाँ लाई और यहाँ जबरदस्ती जबरन इस बॉडी को जला दिया गया, फैमिली की परमिशन के बिना, फैमिली प्रेजेंस के बिना। ये इस वक्त पे हो रहा है करीब तीन बजे Hathras के बूलगढ़ी गांव में, जहां लोकल्स और फैमिली हमेशा से पुलिस पे गुस्सा थी और कह रही थी अगर पुलिस ने एक्शन लिया होता तो इतना जो इस तरीके की दुर्घटना हुई है शायद उसको बचा सकते थे, शायद लड़की को बचा सकते थे। आज लड़की को तो नहीं बचा पाए। एक जो आखिरी मांग थी फैमिली की कि एक बार हमें देखने दीजिए लड़की को, एक बार उसकी बॉडी देखने दीजिए, पुलिस ने वो भी पूरा नहीं होने दिया और जबरदस्ती जबरन आप देख सकते हैं बॉडी लड़की की जल रही है मेरे पीछे और फैमिली अंदर बंद है। कैमरा पर्सन वकार के साथ बुलगढ़ी गांव Hathras यूपी में मैं तनुश्री पांडे आज तक के लिए।